नमस्कार दोस्तों, आज का टॉपिक है जो स्टूडेंट राजस्थान सीएचओ में सेलेक्ट हुए हैं उन्हीं की परेशानियों को लेकर है। तो सबसे पहला मुद्दा है कि जिन लोगों को home district allotment नहीं हुआ है तो उनको home district allotment कब होगा। और दूसरा मुद्दा है राजस्थान सीएचओ के अंदर कि सीसीएच कोर्स कब से स्टार्ट हो रहा है या कहाँ प्रोसेस में पहुँचा है। इसी सभी के बारे में आज वीडियो में बात करने वाले हैं। वीडियो को स्किप ना करें और वीडियो को एंड तक देखें ताकि आपको सब कुछ समझ में आए, नहीं तो आपको बाद में पछताना भी पड़ सकता है। तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो दोस्तों, पहला मुद्दा है कि जिन लोगों को home district allotment नहीं हुआ है तो उनको मिलेगा या नहीं, तो मिलेगा तो कब मिलेगा। तो दोस्तों, मैं आपको बता देता हूं कि home district allotment सबको मिलेगा, बट कुछ टाइम लग सकता है, क्योंकि एनएचएम स्टाफ जो लोग स्टूडेंट 21 और 22 को एनएचएम ऑफिस पर एप्लीकेशन देने गए थे, उनसे क्या है एनएचएम स्टाफ कुछ आक्रोश में चल रहा है। सो home district में मिलने में कुछ टाइम लग सकता है, लेकिन सबको मिलेगा। और दूसरा मुद्दा है कि सीसीएच कोर्स स्टार्ट कब होगा। तो दोस्तों, सीसीएच कोर्स स्टार्ट कुछ लोगों का कहना है कि 15 जुलाई से पहले हो जाएगा, लेकिन आप ये समझिए कि जब 15 जुलाई से पहले ही कोर्स स्टार्ट करना होता तो क्या यह है जो home district allotment दिया जा रहा है ये होता है दोस्तों। तो अगर 15 जुलाई से पहले सीसीएच कोर्स स्टार्ट होना तो home district allotment क्यों क्यों करते दोस्तों। तो दोस्तों, सीसीएच कोर्स स्टार्ट तभी हो सकता है जब आप पूरी तरह से सरकार पर प्रेशर बनाएं, तो सब कुछ पॉसिबल है। तो दोस्तों, आशा करता हूं कि आप लोगों को सभी चीज़ समझ में आ गई होगी। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, आज के लिए इतना। Thank you.